Hi friends, welcome back to my channel PlantCareNTips। और दोस्तों, तुलसी का पौधा तो आप सभी के घरों में होगा ही और उसके औषधीय गुणों से भी आप सभी लोग भली भांति परिचित होंगे। तो आज मैं आप लोगों को तुलसी की वास्तु से रिलेटेड कुछ चीज़ें आपको बताने वाली हूँ कि अगर आप उसमें एक चीज़ बांध देंगे अगर आप अपने तुलसी के पौधे में, तो आपके साथ साथ आपके पूरे घर की किस्मत चमक जाएगी। तो चलिए जानते हैं वो क्या चीज़ें जो हमें तुलसी के औषधि गुणों के अलावा जो क्यों तुलसी चमत्कारी मानी जाती है। तो अगर ये कुछ उपाय आप कर लेंगे तो आप फिर वो चमत्कार देखेंगे। तो इसमें तुलसी के पौधे में रोज़ सुबह ज़रूर से जल चढ़ाना चाहिए, जिससे कि हमारे घर में सुख शांति आती है। और हाँ, जल चढ़ाते समय ध्यान देना ये ज़रूरी है कि आप उसमें बहुत ज़्यादा जल ना चढ़ाएं और रविवार और एकादशी के दिन जल चढ़ाने से बचें। इसके अलावा गुरुवार भगवान विष्णु का दिन माना जाता है। इस दिन तुलसी के पौधे में थोड़ा सा कच्चा दूध जरूर अर्पित करना चाहिए। ऐसा माना जाता है कि भगवान विष्णु के साथ साथ लक्ष्मी जी भी की, की भी कृपा आप पर बनी रहेगी। विष्णु जी की प्रिय तुलसी को कहा गया है और इसीलिए तुलसी की पूजा बहुत की जाती है। तो आज हम वो चलिए अब बता देती हूँ वो कौन सी चीज़ है जो कि आप तुलसी के पौधे में अगर आप बांध देंगे तो आपकी किस्मत खुल जाएगी। तो जी हाँ दोस्तों, ये जो एक चीज़ है वो है कि छोटा सा आप कलावा लेकर अगर अपने तुलसी के पौधे पर बांध देंगे तो ऐसा माना जाता है कि ऐसा करने से माँ लक्ष्मी अति प्रसन्न होती हैं और व्यक्ति की हर मनोकामना को पूर्ण कर देती हैं। तो जी हाँ दोस्तों, अगर आपके घर में तुलसी का पौधा है और आप इन सब चीज़ों में विश्वास करते हैं तो ज़रूर से इसको करके देखिए। आशा करती हूँ आप लोगों को आज की ये जानकारी पसंद आई होगी। तो दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर जाने से पहले सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। और हाँ, ये घंटी का बटन ज़रूर से दबाएं जिससे आपको मेरे आगे आने वाले वीडियो की जानकारी मिल सके। Thank you for watching.